Bsc, Bcom और BA तीनों से ये कोर्स के स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंट है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आपका अगर हिंदी फाउंडेशन आपके लिए सब्जेक्ट है और आपका एग्ज़ाम लगा हुआ है तो यूनिट पाँच करके unit one, unit two, unit three, unit four, unit five करके पंद्रह पंद्रह नंबर के पाँचों यूनिट से आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन पुटअप होंगे। वहाँ सारे डिस्कस जो होंगे उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन का डिस्कस किया जाएगा और पूरे पाँच साल के प्रीवियस ईयर पेपर के आए हुए निचोड़ के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जिसको पढ़ के अपने एग्ज़ाम में आप गुड स्कोर कर सकते हैं। पहले यूनिट से आपका क्वेश्चन बन सकता है जो पल्लवन का अर्थ स्पष्ट करते हुए इसके महत्व पर प्रकाश डालिए। आपका पहला यूनिट पल्लवन के बारे में है जिससे आपका क्वेश्चन बन सकता है, उसका अर्थ पूछ सकता है, उसका आशय पूछ सकता है, उसके महत्व के बारे में पूछ सकता है। ये पहले यूनिट से आपका क्वेश्चन जो भी रिलेट हो सकता है सभी यूनिवर्सिटियों के लिए एक क्वेश्चन बन सकता है। जो इस वीडियो को आज कवर करेगा उसके हिंदी फाउंडेशन सब्जेक्ट में पूरे स्कोर आएंगे, चाहे वो BSc कर रहा हो, BCom कर रहा हो, BA कर रहा हो। अगर उसका हिंदी फाउंडेशन कोर्स का सब्जेक्ट है तो आज वो अपना पूरा मार्क्स अचीव करेगा हिंदी में। नेक्स्ट यूनिट है आपका यूनिट सेकेंड, पत्र लेखन का आशय स्पष्ट करते हुए एक अच्छे पत्र की विशेषता लिखिए। या पूछ सकता है एक टोकरी भर मिट्टी कहानी के शीर्षक की सार्थकता या सार्थकता पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। ये जो है यूनिट सेकंड से आपके क्वेश्चन ए रिलेट हो सकता है, सभी यूनिवर्सिटियों के लिए मैंडेटरी है और ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अगर आप Bcom कर रहे हैं, BA कर रहे हैं, Bsc कर रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भी यूनिवर्सिटी का पेपर हो तो आपको सही टाइम पे मिल सके और उसका आप बेनिफिट अपने फ्यूचर में प्राप्त कर सकें। नेक्स्ट यूनिट है आपका बड़े भाई साहब कहानी की तात्विक समीक्षा कीजिए या इसके बारे में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे क्या बन सकता है, संक्षेपण का अर्थ स्पष्ट करते हुए संक्षेपण के महत्व एवं उपयोगिता पर प्रकाश डालिए। ये यूनिट थर्ड में आपके जो है इससे रिलेट क्वेश्चन बन सकता है, इसको ज़रूर कवर के करके जाइएगा। जितने क्वेश्चन का मैं डिस्कस कर रहा हूँ आज इस पेपर में उतने ही करके जाइए, आपके लिए सफिशिएंट हो सकता है आपके एग्ज़ाम के लिए। नेक्स्ट है आपका मुहावरे और लोकोक्तियाँ पूछ सकता है। मुहावरे और लोकोक्तियाँ अपने बुक से या अच्छे से एक से दो बार आप पढ़ लें, वहाँ पे आने पे आप पहचान लेंगे। जैसे यहाँ पे पूछा गया है जागो फिर एक बार कविता का केंद्रीय भाव लिखिए, तो आप अगर वहाँ से मुहावरे और लोकोक्तियाँ अपने बुक से कवर करके जाते हैं तो इजीली आप अपने एग्ज़ाम में उसका आंसर कर पाएंगे और अपने मार्क्स पूरे अचीव कर पाएंगे। यहीं जितने क्वेश्चन का डिस्कस किया सारे यूनिट के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, इससे बाहर आपको एग्ज़ाम में कुछ भी नहीं देखने को मिलेंगे।
नेक्स्ट है आपका एकांत श्रीवास्तव के व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर प्रकाश डालिए। इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा क्योंकि ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है। और नेक्स्ट आपका जो यूनिट होता है इसमें शुद्ध अशुद्ध, मतलब अशुद्ध दिया रहेगा, उसमें कई सारे वर्ड होंगे, उसमें पूछेगा कि शुद्ध जो है उसमें बताइए। जैसे इसमें आठ वर्ड दिए गए हैं, इसमें शुद्ध वर्ड चुनना था, तो जो भी शुद्ध वर्ड रहेगा उसको टिक करके चले जाना। शुद्ध अशुद्ध आपके बुक में होगा, आप इजली उसको दो से तीन बार रीड करेंगे तो अच्छे से कवर हो जाएंगे वहाँ पे। नेक्स्ट है आपका विलोम शब्द पूछ सकता है। जैसे इसमें जो देखिए विलोम शब्द पूछा है, साकार का, अंधकार का, संयोग का, राग का, कृतज्ञ का, असफलता का, आशा का, धनी का। तो आप विलोम शब्द भी दो से तीन बार पढ़ के अपने पूरे मार्क्स अचीव कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका हरिशंकर परसाई द्वारा रचित भोला राम का जीव व्यंग का सारांश अपने शब्दों में लिखो। इसको जो है सारांश लिखना है, आप किसी राइटर, सारे राइटर को कवर कर लीजिएगा, एक सारांश आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। नेक्स्ट है आपका जीप पर सवार इल्लियाँ व्यंग रचना का सारांश लिखिए, ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है। ये सारे अथवा में होंगे, बाकी आपको सारे क्वेश्चन कवर करना है ताकि आपके एग्जाम के कोई भी क्वेश्चन छूटे ना। नेक्स्ट है आपका मानक भाषा की विशेषता का वर्णन कीजिए, एक क्वेश्चन आ सकता है। या मानक अमानक एवं उपमानक भाषा को उदाहरण सहित समझाइए, दोनों में से एक क्वेश्चन, बाकी आपको दोनों कवर करके जाना है ताकि आप अपने एग्जाम में कोई भी टाइप का क्वेश्चन हो तो वहाँ आप अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स अचीव कर सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिकागो से स्वामी विवेकानंद का पत्र का सारांश लिखिए। ये भी क्वेश्चन आपके बुक में यूनिट में मिल जाएगा, इसको भी कवर करके जाइएगा। ये क्वेश्चन आपके पैटर्न से मिलता जुलता है और आपके एग्जाम में देखा जा सकता है। नेक्स्ट है सत्य और अहिंसा निबंध के आधार पर सत्य के संबंध में गांधी जी के विचार लिखिए। ये भी क्वेश्चन आपके लिए मैंडेटरी है और इम्पोर्टेंट है, कवर करके जाइएगा। नेक्स्ट है देवनागरी लिपि की विशेषता का उल्लेख कीजिए। ये भी क्वेश्चन आपके यूनिट से मिलता जुलता और मैच करता हुआ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। आज जो इस वीडियो के बताए हुए सारे क्वेश्चनों को कवर करेगा उसको हिंदी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और अपने एग्जाम में वो पूर्ण मार्क्स पा सकेगा। नेक्स्ट है आपका सूचना प्रौद्योगिकी के प्रमुख घटक का वर्णन कीजिए, इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट है खा में खचुआ धर्म निबंध पर निबंध का सार लिखिए। निबंध से रिलेटेड एक सार पूछ सकता है, इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। जैसे छत्तीसगढ़ के लोकगीत और लोक नृत्य पर सर संबंधित जो निबंध हो सकता है पूछ सकता है। जिस भी आप स्टेट से हैं, जैसे छत्तीसगढ़, आप अदर स्टेट से हों, तो उसके बारे में लोकगीत और लोक नृत्य के बारे में एक निबंध पूछ सकता है। आप जिस भी स्टेट से हों, सभी स्टेट के लिए मैंडेटरी है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पुटअप हो सकता है। आपको वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, हमारे द्वारा मेहनत कैसी लगी, ये कंटेंट हमारा कैसा लगा, अपना प्यारा सा फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना। आपका पेपर समाप्त होता है, इसका पीडीएफ मैं Telegram Channel में दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से Telegram Channel join कर सकते हैं। पीडीएफ दे दिया जाएगा, जो भी डाउट्स हैं आपके मन में वहां क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much. Video कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.